Hello dear students, welcome my YouTube channel skill classes में। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं न्यू एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 2.2 class 8th की और क्वेश्चन नंबर 1। प्रीवियस वीडियो में एक्सरसाइज 2.1 तक कंप्लीट करवा चुके हैं। अगर अभी तक आप वीडियोज नहीं पढ़ पाए हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप सभी वीडियोज पढ़ सकते हैं। साथ में हमारे चैनल पर नए हो, अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। क्या कह रहे हैं, find the square root of the following number by prime factorization method. यानी आपको square root बताना है। नंबर दिया गया है 1296, 1296। चलिए देखिए सोल्यूशन कैसे करेंगे, सोल्यूशन पे ध्यान दीजिए बच्चों। 1296, तो इस नंबर्स को आपको ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लेनी होगी और इसके आपको कर रहे हैं फैक्टराइजेशन। जैसे फैक्टर हम लोग पहले प्रीवियस क्लासेस पे निकालते थे, यानी कोई भी नंबर दिए जाते थे आप उनके फैक्टर निकाल लीजिए। और फैक्टर निकालने के लिए भी मैंने आपको पहले प्रीवियस क्वेश्चंस पे भी कुछ रूल्स पढ़ाए हुए हैं, इजी मेथड से भी आपको मैं ट्रिक पे पढ़ाया हूं कैसे सोल्यूशन करेंगे, तो आपको मैं यहाँ पर फिर रिमाइंड करा देता हूं, तो उस पर ध्यान दीजिए। लास्ट की जो डिजिट दी जाए, अगर इवन डिजिट हो तो 2 से डिविजिबल करिएगा, ऑड डिजिट हो तो 3 से डिविजिबल करिएगा, और लास्ट में यदि 0 5 हो तो उन्हें आप 5 से डिविजिबल करने का प्रयास कीजिएगा। लगभग नंबर्स इन्हीं नंबर्स से आपके कट जाएंगे और सॉल्यूशंस भी आपका बहुत इजीली हो जाएगा। तो इवन डिजिट है तो इवन नंबर से ही डिविजिबल करने का प्रयास करिएगा, और ऑड नंबर दिए जाए तो ऑड नंबर से ही डिविजिबल करने का प्रयास करिएगा। चलिए यहाँ पर देखिए नंबर दिए गए 1296, तो देखिए यहाँ पे लास्ट में 6 है इसलिए 2 से डिविजिबल करेंगे बिल्कुल इजिली। देखिए टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू का डिविजिबल करेंगे 12 में तो टू सिक्स जा ट्वेल्व हो जाएगा। इसके बाद 9 में करेंगे तो टू फोर जा एट, कैरी वन सिक्सटीन हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन। लास्ट में देखिए इवन डिजिट फिर दी गई इसलिए 2 से फिर डिविजिबल करेंगे, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, लास्ट में 4 है तो फिर से 2 से डिविजिबल कर लीजिए, टू वन जा टू। अब यहाँ पर बहुत ध्यान दीजिएगा कि टू वन जा टू, कैरी वन, देखिए टू वन जा टू यानी 3 से 2 निकल गए तो कैरी 1 हुआ, और कैरी 1 हुआ तो 12 हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू टू जा फोर। इसके बाद फिर 2 से टू एट जा सिक्सटीन डायरेक्टली और टू वन जा टू। बस अब स्टॉप रुक जाइए। देखिए यहां पर क्या हुआ, लास्ट डिजिट अब हमें ऑड डिजिट दी गई है। जब ऑड दी गई तो मैंने भी बताया भी आपको कि हम किससे डिविजिबल करेंगे, 3 से, तो 3 से डिविजिबल कर लीजिए। देखिए 3 का डिविजिबल करेंगे 8 में तो 3 टू जा सिक्स, तो 8 में से 6 निकल गए तो कैरी क्या हुआ 2, और ये हो जाएगा 21, तो 3 सेवन जा 21। इसे आप थोड़ा माइंडली पर ध्यान रखिएगा कि फैक्टर करना ही बहुत बच्चे रॉन्ग कर देते हैं, इसलिए फैक्टरेशन पे जरूर ध्यान दीजिएगा। 3 टू जा सिक्स, कैरी टू हुआ ट्वेंटी वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन और थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री वन जा थ्री। तो ये तो हुए भाई फैक्टर्स।
आपको इसी तरह नंबर्स, कोई भी नंबर दिए जाएं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे नंबर्स नोट हैं, A B C D E F G H I J तक क्वेश्चन दिए गए और सेम ऐसे ही आपको सभी क्वेश्चन सोल्यूशन करने हैं। उसके लिए आपको बस फैक्टरेशन आपको अच्छे से आना बहुत जरूरी है, इसलिए फैक्टर पे ही ध्यान दीजिए। इसीलिए मैं आपको फर्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा कि बहुत ध्यान दीजिए, अगर आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे तो बाकी भी क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, अब देखिए क्या हमें कहा गया था कि 1296 का आप हमें क्या बताइए, square root बताने हैं। तो जो भी नंबर्स आपको दिए गए हैं ये नंबर्स आप सभी नोट कर लीजिए। Two multiple two multiple two multiple two multiple two one two three four, तो देखिए 4 हमने नोट कर लिए, सॉरी। और इसके बाद देखिए 3 भी आपकी 4 टाइम्स नोट है, तो आप इन्हें 3 भी 4 टाइम्स नोट कर लीजिए। तो देखिए 4 टाइम ये हो गया और 4 टाइम्स ये हो गए। अब इसके बाद देखिए इसे पेयर बनाएंगे, क्योंकि स्क्वायर नंबर दिया गया, स्क्वायर का मतलब ये होता है कि जो भी नंबर दिया गया उसकी पावर 2 होनी चाहिए। तो इसमें हम पेयर बनाकर करेंगे। तो देखिए ये पेयर 2 पेयर बन गया, ये भी पेयर बन गया, ये भी पेयर बन गया और ये भी पेयर बन गए। मान लीजिए कोई डिजिट पेयर ना बने तो उसे आप सिंगल ऐसे ही रहने दीजिएगा, उसे आप ऐसे ही नोट कर सकते हैं। लेकिन पेयर अगर बन गए तो आप पेयर बनाकर ही नोट करेंगे। तो जो भी नंबर दिए जाए आप इसे नंबर सिर्फ 1 टाइम लिखेंगे, पेयर बनाने के बाद सिर्फ 1 टाइम लिखते हैं तो यहाँ पर भी 2 ले लेंगे। इस पेयर में भी आपके पेयर बन गए तो इसलिए भी इसमें भी हम 2 लिख सकते हैं। यहाँ भी पेयर बन चुके हैं तो इसमें भी आप 3 लिख सकते हैं, और यहाँ भी पेयर बन गए हैं तो आप इसमें क्या लिख देंगे, 3। अब आप इनका मल्टीप्लीकेशन कर लीजिए, तो 2 2 जा 4, 4 3 जा 12 और 12 3 जा 36, क्योंकि इनका हम मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो पहले 2 का 2 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 2 जा 4 हो जाएगा, 4 3 जा 12 हो जाएगा और 12 3 जा 36, दैट इज आंसर। बस कंप्लीट हो गए। तो इस तरह आप किसी भी नंबर का square root नंबर बता सकते हैं। तो 1296 का square root नंबर क्या है, तो 36 है। आई होप ये क्वेश्चन भी समझ में आ गए होंगे। और इस तरह हम फैक्टरेशन पहले नोट करके फिर उनके पेयर बनाकर जितने भी पेयर बनेंगे उनको फिर आप नीचे नोट कर सकते हैं और उन नंबर्स को आप लिख सकते हैं। कोई मान लीजिए स्क्वायर नंबर पे यहाँ पे मान लीजिए पेयर नहीं होगा तो कोई क्वेश्चन हम आपको पढ़ा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिएगा कि अगर मान लीजिए कि कोई पेयर ना बन पाए तब हम क्या करेंगे, तो वो वीडियो भी आप अच्छे से देखिए, पार्ट देखिए। मैंने भी नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पढ़ाएंगे तो उस पर भी आप ध्यान जरूर दीजिएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको बढ़िया से क्लियर हो गए होंगे। तो आपको कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नेक्स्ट पार्ट पे पढ़ा देंगे तो उसको वीडियो जरूर देखिएगा। इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलती है। और वीडियो पसंद आए हो, समझ में आए हो अच्छे से, तो लाइक जरूर कर दीजिए और अपने क्लास फ्रेंड जो भी बच्चे उनको शेयर भी कर दीजिए मेरे वीडियो, जिससे वो भी अच्छे से अच्छे पढ़ सके। Thanks for watching this video.